हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब ठीक होंगे और खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। आइए आपका अध्याय त्रिकोणमिति का परिचय के अंतर्गत हम आज चर्चा करेंगे पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात की। आपको याद होगा कि दो कोणों को पूरक कोण तब कहा जाता है जब उनका योग 90 डिग्री के बराबर होता है। त्रिभुज ABC में जिसका कोण B समकोण है, क्या आपको पूरक कोणों का कोई युग्म दिखाई पड़ता है? क्योंकि कोण A plus कोण C बराबर है 90 डिग्री, अतः इनसे पूरक कोणों का एक युग्म बनता है। हम जानते हैं कि साइन ए बराबर होता है बी सी बटा ए सी, कॉस ए बराबर होता है ए बी बटा ए सी, टैन ए बराबर होता है बी सी बटा ए बी और कॉसेक ए बराबर होता है ए सी बटा बी सी, सेक ए बराबर होता है ए सी बटा ए बी और कॉट ए बराबर होता है ए बी बटा बी सी। आइए अब हम कोण सी बराबर 90 डिग्री माइनस कोण ए के त्रिकोणमितीय अनुपात लिखें। सुविधा के लिए हम 90 डिग्री माइनस कोण ए के स्थान पर 90 डिग्री माइनस ए लिखेंगे। कोण 90 डिग्री माइनस ए की सम्मुख भुजा और संलग्न भुजा क्या होगी? आप देखेंगे कि ए बी कोण 90 डिग्री माइनस ए की सम्मुख भुजा है और बी सी संलग्न भुजा है। अतः साइन 90 डिग्री माइनस ए बराबर होगा ए बी बटा ए सी, कॉस 90 डिग्री माइनस ए बराबर होगा बी सी बटा ए सी, टैन 90 डिग्री माइनस ए बराबर होगा ए बी बटा बी सी। इसी प्रकार कोसेक 90 डिग्री माइनस ए बराबर होगा ए सी बटा ए बी, इसका उल्टा, और सेक 90 डिग्री माइनस ए बराबर होगा ए सी बटा बी सी और कॉट 90 डिग्री माइनस ए बराबर होगा बी सी बटा ए बी। अब समीकरण एक और दो के अनुपातों की तुलना करने पर हम ये पाते हैं कि साइन 90 डिग्री माइनस ए बराबर है ए बी बटा ए सी माने कॉस ए और कॉस 90 डिग्री माइनस ए बराबर है बी सी बटा ए सी मतलब बराबर है साइन ए।
Tan 90 degree minus A बराबर है ए बी बटा बी सी बराबर कॉट ए, कॉट 90 डिग्री माइनस ए बराबर है बी सी बटा ए बी जो बराबर है टेन ए के। सेक 90 डिग्री माइनस ए बराबर है ए सी बटा बी सी जो बराबर है कोसेक ए, और कोसेक 90 डिग्री माइनस ए बराबर है ए सी बटा ए बी जो बराबर होगा सेक ए के। अतः साइन 90 डिग्री माइनस ए बराबर हुआ कॉस ए के, कॉस 90 डिग्री माइनस ए बराबर है साइन ए, टैन 90 डिग्री माइनस ए बराबर है कॉट ए, कॉट 90 डिग्री माइनस ए बराबर है टेन ए, सेक 90 डिग्री माइनस ए बराबर है कोसेक ए, कोसेक 90 डिग्री माइनस ए बराबर है सेक ए। जहां कोण ए के सभी मान शून्य और 90 डिग्री के बीच स्थित हैं। बताइए कि यह ए बराबर शून्य डिग्री या ए बराबर 90 डिग्री पर लागू होता है या नहीं। आइए देखते हैं। टिप्पणी पर गौर करिए। टैन शून्य डिग्री बराबर है शून्य जो बराबर है कॉट 90 डिग्री के। सेक शून्य डिग्री बराबर है एक जो बराबर है कोसेक 90 डिग्री, और सेक 90 डिग्री कोसेक शून्य डिग्री टैन 90 डिग्री और कॉट शून्य डिग्री परिभाषित नहीं है। ये हमें याद रखना है। आइए अब हम कुछ उदाहरण लें। पहला उदाहरण, टैन पैंसठ बटा कॉट 25 डिग्री का मान निकालिए। इसका हल समझिए। जैसा कि हम जानते हैं कि कॉट ए बराबर होता है टैन 90 डिग्री माइनस ए, अतः कॉट 25 डिग्री बराबर होगा टैन 90 डिग्री माइनस 25 डिग्री जो बराबर हुआ टैन पैंसठ डिग्री, अर्थात टैन पैंसठ डिग्री बटा कॉट 25 डिग्री बराबर हुआ टैन पैंसठ डिग्री बटा टैन पैंसठ डिग्री, और ये काटने पर हमें इसका मान मिलेगा एक। आइए बच्चों अब अगला उदाहरण लेते हैं। यदि साइन तीन ए बराबर है कॉस ए माइनस छब्बीस डिग्री हो, जहां तीन ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। इसका हल समझ लेते हैं। यहाँ यह दिया हुआ है कि साइन तीन ए बराबर है कॉस ए माइनस छब्बीस डिग्री। इसको हम पहला समीकरण मान लेते हैं। क्योंकि साइन तीन ए बराबर है कॉस नब्बे डिग्री माइनस तीन ए, इसलिए हम पहली समीकरण को इस रूप में लिख सकते हैं। ध्यान दीजिए, कॉस नब्बे डिग्री माइनस तीन ए बराबर है कॉस ए माइनस छब्बीस डिग्री। क्योंकि नब्बे डिग्री माइनस तीन ए और ए माइनस छब्बीस डिग्री दोनों ही न्यून कोण हैं, इसलिए नब्बे डिग्री माइनस तीन ए बराबर हुआ ए माइनस छब्बीस डिग्री। देखिए, तीन ए प्लस ए बराबर होगा नब्बे डिग्री प्लस छब्बीस डिग्री। इसका मतलब चार ए बराबर हुआ एक सौ सोलह डिग्री और इस प्रकार हम ए का मान निकाल पाएंगे एक सौ सोलह बटे चार, जो हुआ उनतीस डिग्री। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। उदाहरण तीन, कॉट पिचासी डिग्री प्लस कॉस पिचहत्तर डिग्री को शून्य डिग्री और पैंतालीस डिग्री के बीच के कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त कीजिए। कॉट पिचासी डिग्री प्लस कॉस पिचहत्तर डिग्री बराबर है कॉट नब्बे डिग्री माइनस पाँच डिग्री, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं पिचासी को नब्बे माइनस पाँच डिग्री प्लस कॉस नब्बे माइनस पंद्रह डिग्री। इस प्रकार हम इसको लिखेंगे टैन पाँच डिग्री, क्योंकि कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा क्या होता है टैन थीटा, इसलिए टैन पाँच degree plus cos ninety minus theta क्या होता है साइन थीटा, इसलिए हम लिखेंगे साइन पंद्रह डिग्री। इस प्रकार टैन पाँच डिग्री प्लस साइन पंद्रह डिग्री इसका उत्तर हुआ। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखें। आपकी प्रश्नावली आठ दशमलव तीन का पहला प्रश्न, निम्नलिखित का मान निकालिए। साइन 18 डिग्री बटा cos बहत्तर degree. Cos 90 degree minus 18 degree हम लिख सकते हैं साइन 18 डिग्री की जगह बटा कॉस बहत्तर डिग्री। क्यों? क्योंकि कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा। इस प्रकार कॉस बहत्तर डिग्री बटा कॉस बहत्तर डिग्री बराबर हुआ एक। अब हम अगला पार्ट करते हैं, टैन 26 डिग्री बटा कॉट चौंसठ डिग्री। अब देखिए इसको हम कैसे लिखेंगे, कॉट 90 डिग्री माइनस 26 डिग्री बटा कॉट चौंसठ डिग्री। ठीक है, क्योंकि कॉट 90 माइनस थीटा कितना होता है, हाँ टैन थीटा। इस प्रकार अब देखिए कॉट 90 डिग्री माइनस 26 डिग्री को हम क्या लिखेंगे, कॉट चौंसठ डिग्री।
बटा कॉट चौंसठ डिग्री और ये कैंसिल होके हमें उत्तर मिला एक। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। कॉस अड़तालीस डिग्री माइनस साइन बयालीस डिग्री, इसको हम इस प्रकार लिखेंगे कॉस अड़तालीस डिग्री माइनस कॉस नब्बे डिग्री माइनस बयालीस डिग्री। क्यों? क्योंकि कॉस नब्बे माइनस थीटा होता है साइन थीटा। और आप देखिए कॉस अड़तालीस माइनस ये कितना हो जाएगा, कॉस अड़तालीस डिग्री, और दोनों कैंसिल हो जाएंगे और हमें मिलेगा शून्य। आइए अब अगला भाग देखते हैं, कॉसेक इकतीस डिग्री माइनस सेक उनसठ डिग्री। इसको हम लिखते हैं सेक नब्बे डिग्री माइनस इकतीस डिग्री माइनस सेक उनसठ डिग्री। ये हम क्यों लिख पाए? क्योंकि कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है सेक थीटा। अब ये हो गया सेक उनसठ डिग्री माइनस सेक उनसठ डिग्री, जो कैंसिल होकर के हमें देगा शून्य। तो इस प्रकार हमारा उत्तर आया शून्य। आइए अगला प्रश्न देखें। दिखाइए कि tan अड़तालीस डिग्री गुना tan तेईस डिग्री गुना tan बयालीस डिग्री गुना tan सड़सठ बराबर होता है एक। इसमें हम वाम पक्ष लेंगे, उसको हल करके हम दिखाएंगे कि हमें जो उत्तर आ रहा है वो दाएं पक्ष के बराबर आ रहा है। देखिए वाम पक्ष क्या है हमारे पास, tan अड़तालीस डिग्री गुना tan तेईस डिग्री गुना tan बयालीस डिग्री गुना tan सड़सठ डिग्री। इसको हम tan अड़तालीस डिग्री गुना tan तेईस डिग्री गुना ये लिखेंगे कॉट नब्बे डिग्री माइनस बयालीस डिग्री और कॉट नब्बे डिग्री माइनस सड़सठ डिग्री। इसको आप देखिए नब्बे में से बयालीस घटाएंगे तो अड़तालीस आता है और नब्बे में से सड़सठ घटाएंगे तो तेईस आता है। इस प्रकार tan अड़तालीस डिग्री गुना tan तेईस डिग्री गुना कॉट अड़तालीस डिग्री गुना कॉट तेईस डिग्री प्राप्त हुआ। अब हम इसको tan अड़तालीस डिग्री गुना tan तेईस डिग्री गुना एक बटा tan अड़तालीस डिग्री लिखेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कॉट थीटा बराबर होता है एक बटा tan theta. इस प्रकार एक बटा tan अड़तालीस डिग्री गुना एक बटा tan तेईस डिग्री। अब देखिए ये tan अड़तालीस डिग्री इससे कैंसिल हो गया और tan तेईस डिग्री इससे कैंसिल हो गया। इस प्रकार हमें उत्तर मिला एक, जो हमारा दायां पक्ष है।
समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। कॉस अड़तीस डिग्री गुना कॉस बावन डिग्री माइनस साइन अड़तीस डिग्री गुना साइन बावन डिग्री बराबर है शून्य। देखिए इसको हम लिखेंगे कॉस अड़तीस डिग्री गुना कॉस बावन डिग्री माइनस कॉस नब्बे डिग्री माइनस अड़तीस डिग्री और इसको लिखेंगे कॉस नब्बे डिग्री माइनस बावन डिग्री। अब देखिए कॉस अड़तीस डिग्री गुना कॉस बावन डिग्री माइनस ये हो गया हमारे पास कॉस नब्बे माइनस अड़तीस कितना हुआ, कॉस बावन डिग्री और ये हुआ कॉस अड़तीस डिग्री। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास ये वैल्यू इससे कट हो जाएगी और इस प्रकार हमें उत्तर मिलेगा शून्य, जो हमारा दायां पक्ष है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। यदि tan दो ए बराबर है कॉट ए माइनस अठारह डिग्री, जहां दो ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। हमें दिया है tan दो ए बराबर है कॉट ए माइनस अठारह डिग्री। इसको हम लिख पाएंगे कॉट नब्बे डिग्री माइनस दो डिग्री। क्यों? क्योंकि कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है tan theta. ये बराबर हुआ कॉट ए माइनस अठारह डिग्री। आप ध्यान से देखिए, यहाँ कॉट नब्बे डिग्री माइनस दो ए बराबर कॉट ए माइनस अठारह डिग्री। अब हम तुलना करने पर नब्बे डिग्री माइनस दो ए बराबर हुआ ए माइनस अठारह डिग्री। इस प्रकार तीन ए बराबर हुआ एक सौ आठ डिग्री और ए बराबर होगा एक सौ आठ डिग्री बटा तीन, जो होगा छत्तीस डिग्री। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। यदि tan A बराबर है कॉट बी, तो सिद्ध कीजिए कि ए प्लस बी बराबर है नब्बे डिग्री। यहाँ पर हमें दिया है tan A degree बराबर है कॉट बी डिग्री। इसको हम क्या लिख पाएंगे, कॉट नब्बे डिग्री माइनस ए बराबर है कॉट बी। ऐसा हम इसलिए लिख पाए क्योंकि हम जानते हैं कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है tan theta.
अब तुलना करने पर हम पाते हैं 90 डिग्री माइनस ए बराबर हुआ बी डिग्री के और 90 डिग्री बराबर हुआ बी प्लस ए के। इस प्रकार हमने सिद्ध किया ए प्लस बी बराबर है 90 डिग्री। समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। यदि सेक चार ए बराबर है कोसेक ए माइनस बीस डिग्री, जहाँ चार ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। दिया है सेक चार ए बराबर है कोसेक ए माइनस बीस डिग्री। इसको हम लिख पाते हैं कोसेक नब्बे डिग्री माइनस चार ए बराबर हुआ कोसेक ए माइनस बीस डिग्री। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कोसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है सेक थीटा। तुलना करने पर हम पाते हैं नब्बे डिग्री माइनस चार ए बराबर है ए माइनस बीस डिग्री। अब देखिए चार ए इस तरफ हम ले गए तो ए प्लस चार ए हो गया पाँच ए और नब्बे डिग्री प्लस बीस ए हो गया एक सौ दस डिग्री। इस प्रकार ए का मान आया एक सौ दस बटा पाँच, जो हुआ बाईस डिग्री। समझ में आया बच्चों? सरल है ना? आइए अगला प्रश्न करते हैं। यदि ए, बी और सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण हैं तो दिखाइए कि साइन बी प्लस सी बटा दो बराबर होता है कॉस ए बटा दो। अब हम जानते हैं त्रिभुज में ए, बी और सी अंतःकोण, कोण ए, कोण बी और कोण सी तीनों मिलाकर के कितने होते हैं? 180 डिग्री। ठीक है, और हमें दर्शाना है साइन बी प्लस सी बटा दो होता है कॉस ए बटा दो। अब देखिए हम बी प्लस सी को क्या लिख पाएंगे? यहाँ देखिए कोण बी प्लस सी बराबर हुआ 180 माइनस कोण ए। यहाँ हम लिखते हैं 180 माइनस कोण ए बटा दो बराबर है कॉस ए बटा दो के। हल करते हैं, इसको हम लिखेंगे 180 बटा दो हुआ 90 डिग्री माइनस कोण ए बटा दो बराबर है कॉस ए बटा दो के। अब हम जानते हैं साइन 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा। इस प्रकार हमें प्राप्त होगा कॉस कोण ए बटा दो बराबर है कॉस ए बटा दो, क्योंकि साइन 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है कॉस थीटा के। समझ में आया बच्चों? ठीक है, अगला प्रश्न करते हैं। साइन सड़सठ प्लस कॉस पिचहत्तर डिग्री को शून्य डिग्री और 45 डिग्री के बीच के कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त कीजिए। हम जानते हैं कि कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा और कॉस थीटा बराबर होता है साइन 90 डिग्री माइनस थीटा। इसलिए साइन सड़सठ डिग्री प्लस कॉस पिचहत्तर डिग्री क्या लिखेंगे हम, cos 90 degree minus सड़सठ डिग्री प्लस साइन 90 डिग्री माइनस पिचहत्तर डिग्री। इसको हम हल करके लिख पाएंगे कॉस तेईस डिग्री प्लस साइन पंद्रह डिग्री। समझ में आया बच्चों? हमने दोनों जो कोण हैं वो शून्य डिग्री और 45 डिग्री के बीच में ले आए इनको, कॉस तेईस डिग्री प्लस साइन पंद्रह डिग्री। ठीक है, आइए बच्चों गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लेते हैं। दिए हुए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। पहला प्रश्न है व्यंजक कोसेक पिचहत्तर degree plus theta minus sec पंद्रह degree minus theta minus tan पचपन degree plus theta plus cot पैंतीस डिग्री माइनस थीटा का मान है। आपके पास चार विकल्प हैं। पहला विकल्प ए माइनस एक, दूसरा बी शून्य, तीसरा सी एक और चौथा डी तीन बटा दो। दूसरा प्रश्न, टैन एक डिग्री गुना टैन दो डिग्री गुना टैन तीन डिग्री अर्थात टैन नवासी डिग्री का मान है। पहला विकल्प शून्य, दूसरा बी एक, तीसरा सी दो और चौथा डी एक बटा दो। तीसरा प्रश्न है साइन पैंतालीस degree plus theta minus cos पैंतालीस डिग्री माइनस थीटा बराबर है। पहला विकल्प दो गुना कॉस थीटा, दूसरा विकल्प बी शून्य, तीसरा विकल्प सी दो गुना साइन थीटा और चौथा विकल्प डी शून्य।
अगला प्रश्न, व्यंजक साइन 22 डिग्री का वर्ग प्लस साइन अड़सठ डिग्री का वर्ग बटा कॉस 22 डिग्री का वर्ग प्लस कॉस अड़सठ डिग्री का वर्ग प्लस साइन तिरसठ डिग्री का वर्ग प्लस कॉस तिरसठ डिग्री का वर्ग गुना साइन 27 डिग्री का वर्ग का मान है ए तीन, बी दो, सी एक और डी शून्य। निम्नलिखित में प्रत्येक में सत्य या असत्य लिखिए तथा अपने उत्तर का औचित्य दीजिए। पहला, टैन सैंतालीस बटा कॉट तिरालीस बराबर है एक। दूसरा, व्यंजक कॉस तेईस डिग्री का वर्ग माइनस साइन सड़सठ डिग्री का वर्ग का मान धनात्मक है। तीसरा, व्यंजक साइन 80 डिग्री का वर्ग माइनस कॉस 80 डिग्री का वर्ग का मान ऋणात्मक है। आइए सारांश देख लेते हैं। आज आपने सीखा पूर्ण कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात। साइन 90 डिग्री माइनस एक बराबर होता है cos A, cos 90 degree minus A बराबर होता है sine A, tan 90 degree minus A बराबर होता है कॉट ए, कॉट 90 डिग्री माइनस ए बराबर होता है tan A, sec 90 degree minus A बराबर होता है कोसेक ए और कोसेक 90 डिग्री माइनस ए बराबर होता है सेक ए। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा और रोचक भी लगा होगा। खूब अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।